अच्छे और बुरे में चुनना तो बड़ा आसान होता है सर, लेकिन ई कहानी में तो दोनों बुरे हैं।
Welcome to Filmi Bazaar. Guys, Vikram Vedha का ट्रेलर आ चुका है और इस वीडियो में हम उसी का रिव्यू करेंगे, तो शुरू करें।
तो करना।
अच्छा, 3 2 1 सो गाइस, ट्रेलर वैसे ठीक ठाक है, मतलब ज़्यादा बढ़िया भी नहीं है और ख़राब भी नहीं है।
एक्शन।
अब बढ़िया भी होगा तो बढ़िया तो इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि अपन ओरिजिनल विक्रम वेधा देख चुके हैं, तो जो फीलिंग है, जो वाइब्स है, वो पुरानी हो चुके हैं और ज़्यादा कुछ नया इसमें ऐड किया भी गया नहीं है। यहाँ तक कि बीजीएम भी वही सेम है। और अच्छी बात है जो ज़्यादा कुछ चेंज नहीं किया गया, वरना क्रिएटिविटी दिखाने के चक्कर में बॉलीवुड वाले फिल्म का कचरा कर देते हैं। बाकी देखो, ऋतिक का परफॉर्मेंस भी बढ़िया लग रहा है और क्योंकि वेधा का कैरेक्टर ही ऐसा है कि वो सबको कमाल का लगता है, आउटस्टैंडिंग, और ऋतिक ने भी उसे अनबिलीवेबल तरीके से प्ले किया है, बोले तो एकदम वेधा। इस कैरेक्टर में ऋतिक भैया का एटीट्यूड, कसम से अगर ये एक रीमेक मूवी नहीं होती ना तो ऑडियंस इसको फुल सपोर्ट करती। लेकिन अब देखते हैं कि मेकर्स हमारे लिए इसमें क्या लाते हैं।
गेम क्या है तुम्हारा?
यही तो आपको पता लगाना है सर।
अब बात करते हैं उन पॉइंट्स की जिनकी वजह से ये फिल्म Flop भी हो सकती है। So first point is of course remake. हाँ, ये फिल्म साउथ की इसी नाम की फिल्म का ऑफिशियल रीमेक है जिसे ज़्यादातर ऑडियंस देख चुके हैं, क्योंकि ओरिजिनल फिल्म में भी परफॉर्मेंस बोरा भर भर करता। वेदा के कैरेक्टर में विजय सेतुपति अनबिलीवेबल परफॉर्मेंस और विक्रम के कैरेक्टर में आर माधवन टॉप नॉच। तो कह सकते हैं कि ऑडियंस इस फिल्म में उतना इंटरेस्ट नहीं दिखाएगी। सेकंड पॉइंट इज बॉयकॉट. आजकल ऑडियंस बॉलीवुड की ओरिजिनल और अच्छी फिल्म्स को थिएटर देखने नहीं जाती, तो इसे तो कहाँ से जाएगी, लाइक रणबीर की शमशेरा, क्योंकि शायद अभी बॉलीवुड के दिन बुरे हैं। इनकी फिल्म्स में lack of content, average concept और फिर साउथ इंडियन फिल्मों का रीमेक बनाना, इन्हीं वजहों से ऑडियंस अब इनकी फिल्म्स में कम ही इंटरेस्ट दिखाती है। और फिर ऋतिक खुद भी कई सारी कंट्रोवर्सीज में फंस चुके हैं। Third point is P S one. Director Mani Ratnam की फिल्म Ponniyin Selvan, जो कि इसी के साथ 30 तारीख को थिएटर में रिलीज होगी, क्योंकि वो एक ओरिजिनल फिल्म है तो ऑडियंस इससे ज़्यादा उसमें अपना इंटरेस्ट दिखाए और फिर उसके कास्टिंग, बजट और बाकी चीज़ें भी इससे आगे हैं। सो, ये थे वो पॉइंट्स जिनकी वजह से ये फिल्म शायद न चले। आपको क्या लगता है कि क्या ये फिल्म पी एस वन के सामने टिक पाएगी? हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना। और हाँ, हमने रणवीर की फिल्म ब्रह्मास्त्र के अननोन फैक्ट्स पर भी एक फैक्ट वीडियो बनाई है, इस वीडियो के लास्ट में आपको स्क्रीन पर मिल जाएगी, सो उसे भी ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ ज़रूर करना। चलिए, जय हिंद, जय भारत।